गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है HP STUDIES में। My name is Keshav Katoch. So I hope आप सभी बढ़िया रहेंगे। और क्लास देरी से <laughs> मैं यहाँ देख रहा हूँ कोई लिख रहा है कि सर लुक्का छुप्पी खेल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि मैं लुक्का छुप्पी खेल रहा हूँ। आप सभी को पता है कि इंडिया में जो है वो स्ट्राइक चल रही है ट्रक्स की, ड्राइवर्स की। So I didn't get any cab to reach the office, तो मुझे कैब नहीं मिल रही थी और मैं साढ़े नौ बजे से ट्राई कर रहा हूँ। सो फाइनली एक कैब वाला मिला, वो भी थोड़ा सा मौके का फ़ायदा उठाते हुए, तो इन दी लास्ट मुझे आना पड़ा, मतलब लेट हो गया मैं थोड़ा सा। सो HP Allied की नोटिफिकेशन आपकी आ चुकी है और HP Allied कभी भी आपका तीन या चार मंथ के अंदर आ सकता है। तो तैयारी हमें अच्छे से करनी है, हमें पूरे जी जान जो है वो इस पेपर के लिए लगा देनी है। तो ऑलरेडी मैं आपको एक एनालिसिस वीडियो भी डाल चुका हूँ, कैसे तैयारी करनी है, किस तरीके से शुरुआत करनी है। तो किसी बच्चे ने अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको जाके ज़रूर देख लें, रिसेंट वीडियोस में ही होगा। वैसे अदरवाइज मैं पिछले एक साल से आप लोगों के लिए इस रिगार्डिंग द HP Allied का क्या पेपर कैसा होता है, एक सेट ऑफ मेंटेलिटी हमारे को सेट करनी पड़ती पेपर से पहले कि किस लेवल की हमें तैयारी करनी है, तो वो ऑलरेडी मैं आपके लिए जो है वो अपलोड कर चुका हूँ। तो आप लोगों ने वो वीडियोस भी जरूर देखनी है और उनको शेयर भी कर दिया करो, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, वहाँ पे कई सारी चीज़ें अब हम अपलोड करेंगे। जैसे Previous Year Paper जो है 2019, 18 और 16 17 का हमने हमारी NIMBUS CAREERS APP पे डाल दिया, मैंने शॉर्ट भी डाला था उसके लिए। तो अगर किसी को पुराना पेपर चाहिए तो NIMBUS CAREERS APP डाउनलोड करो, वहां पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में जाओ और वहां पे जाके ले लो, ठीक है। ठीक है, सो आज हम क्या कर रहे हैं, हम देखो HPGK की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज हम ऑलरेडी चला चुके थे, ठीक है। उसका क्लास के बाद मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है वो दे दूंगा, यूट्यूब लिंक, ताकि आपको सर्च ना करना पड़े। अदरवाइज अभिषेक सर ने आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन HPGK के ऑलरेडी 2015 से 2019 के करवाए हुए हैं, HP Allied के भी और HP NT के भी उन्होंने शुरू किए थे, जो कि बीच में एक दो पेपर रहते हैं वो भी हो जाएंगे आपके, ठीक है। तो वहां से आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन HPGK के कर लेने। यहाँ पे आज हम 2019 का जीएस का पेपर जो है वो डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें जीएस के क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। सो आपने लेक्चर को ज्वाइन कर लेना है और शेयर कर दीजिए इसको, बिकॉज आप बच्चे कम है, शायद मैं लेट हूं तो बच्चे कम है, बट आप इसको जितना शेयर कर सकते हैं करिए ताकि फटाफट बच्चों तक ये पहुंच जाए। उससे पहले हमारा HP Allied और NT का LIVE BATCH जो है वो स्टार्ट होने वाला है 10 जनवरी से। तो जो बच्चा इसको ज्वाइन करना चाहता है वो हमारे को कॉल कर सकता है। नंबर मैंने सामने, आप चैट लिस्ट में जाएंगे तो वहां पे नंबर भी आपको मिलेगा 7814846248 पे। दूसरा, ये बैच जो है इसमें आपको प्रॉपर प्री प्लस मेंस का पढ़ाया जाएगा। जब आपका मेंस आएगा तब भी आपको इसी बैच के थ्रू जो है वो आपको रखा जाएगा और नोट्स भी इसी के अंदर मिलेंगे, टेस्ट सीरीज भी इसके अंदर मिलेगी, वीकली टेस्ट भी इसके अंदर मिलेंगे, प्रैक्टिस सेट भी इसके अंदर मिलेंगे, सब कुछ इसके अंदर है, डाउट सेशन भी इसके अंदर है, वन टू वन इंटरेक्शन भी टीचर के साथ करना चाहते हो वो भी है इसमें। ये आपको पड़ेगा बिल्कुल नॉमिनल प्राइस में। बाकी जितने भी आप अकेडमीज और इंस्टीट्यूट देखते हो they are just like.
आप मेरे पास कुछ वर्ड नहीं होते उनके लिए। So fee nine thousand rupees for the two years है। देखो ये जस्ट ए सर्विस चार्ज है आपके लिए, इसमें अगर कोई बच्चा इंस्टॉलमेंट में भी करना चाहता है तो वो डेफिनेटली कर सकता है। सो टेन जनवरी ध्यान में रखना है आपने। अगर कोई भी रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो 7814846248 पे हमसे कॉन्टैक्ट जो है कर सकते हैं। और अगर आप डेमो लेक्चर्स भी लगाना चाहते हैं तो आप NIMBUS CAREERS APP में LIVE BATCH में जाइए, वहां पे डेमो लेक्चर हर, हर क्लास का डेमो लेक्चर है, उसको लगाएं, फिर ही आपने जो है वो कोर्स को लेना है। तो आपको फर्क जरूर पता लग जाएगा जहां मर्जी डेमो लगाओ। और यहाँ पे क्वालिटी और, अ, क्लैरिटी आपको सब्जेक्ट की जो की हुई है। और इसका अगर एक बिगेस्ट अगर आपको डेमो लगाना है तो मैंने इंडियन ज्योग्राफी के पूरा सेशन ही जो है वो आपका दस बजे लिया हुआ है, तो उसको भी देख सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए भाई बढ़ते हैं आज के सेशन की ओर। सो, सबसे पहला क्वेश्चन ये हम कौन से कर रहे हैं, हम दो हज़ार उन्नीस का पेपर जो कर रहे हैं उसमें जीएस के जो क्वेश्चंस आए थे अराउंड नाइंटी और नाइंटी वन क्वेश्चंस थे। दो तीन क्वेश्चन मैंने स्किप जरूर किए हैं because they are related to current affairs, तो वो मतलब हिट एंड करेंगे कि नहीं करेंगे वो मैंने इसलिए छोड़ दिया उसको। बट अभी के लिए हम जो है वो क्वेश्चंस करेंगे जो पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी इन सभी से आपके जो है वो आते हैं। और आप सभी को पता है कि इस पेपर में आपको अस्सी क्वेश्चन जो है वो इन्होंने लिखा हुआ है, अस्सी क्वेश्चन जो है वो आपको जीएस सेक्शन से आते हैं, बट अराउंड आपको नाइंटी टू हंड्रेड के बीच में जो क्वेश्चंस हैं वो लास्ट थ्री पेपर्स में देखने को मिले। मतलब लास्ट थ्री, uh, पेपर्स में आपको नाइंटी टू हंड्रेड क्वेश्चन जो है वो आपको इसी से जो है वो देखने को मिले हैं जीएस सेक्शन से। करंट अफेयर को थोड़ा कम कर दे रहे हैं, बट एनालिसिस वीडियो मैंने डाला है यार, देखो उसको देखना जरूरी है। किसी भी पेपर आप कहते हो ना कि यार टॉपर्स कैसे सर वो कैसे स्कोर कर लेते हैं, तैयारी सब सेम करते हैं, सब उतनी मेहनत करते हैं, बस फर्क इतना होता है कि ये जो स्ट्रेटेजीज होती है ना वन बाय वन आपको जो है, अगर मैंने भी पेपर क्लियर किया हुआ है hp allied का तो वो मुझे पता है कि वो स्ट्रेटेजी क्या आपको एचएस में भी सेम स्ट्रेटेजी है, सीडीएस में, हर पेपर में सेम स्ट्रेटेजी होती है। एनालिसिस बहुत जरूरी होता है, ठीक है, तो वो आपको हेल्प मैं कर रहा हूँ यहाँ पे। चलिए, सो बोल रहे हैं कि भाई एजुकेशन, देखो ये क्वेश्चन मैंने करवाया हुआ है आपको, ठीक है, जिन बच्चों ने एक साल से मेरा सेशन लगा रहे हैं उनको ये क्वेश्चन करवाया हुआ है। तो एजुकेशन जो है उसको कौन से, अ, year, uh, that is amendment act के अंडर हमने, अ, स्टेट लिस्ट से उठा के उसको कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया था। कंकरेंट लिस्ट हमने किससे ली है, कंकरेंट लिस्ट किससे ली है? अच्छा सेशन होने वाला है नाइंटी क्वेश्चंस का, ये जो मैराथन वगैरह करते हैं ना, देखो यहाँ पे आज आपको फायदा होगा इस पूरे को। तो आंसर क्या होगा, फोर्टी टू अमेंडमेंट एक्ट नाइनटीन सेवेंटी सिक्स आपका आंसर होगा, जिसको हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी जो है वो कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी जो है वो हम इसको कहते हैं, ठीक है ना। फॉरेस्ट भी स्टेट लिस्ट से, आ, में आपका आया था, इसमें यहाँ पे आपको ध्यान रखना कि फॉरेस्ट भी आपका फोर्टी टू अमेंडमेंट के अंडर किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का ध्यान दीजिए। इसके आंसर्स ना मैं आपको, अ, दैट इज, अ, आप ये लगा लीजिए कि आंसर्स आपको जो पीडीएफ मिलेगी उसमें आंसर्स मिल जाएंगे, ठीक है। Now which states are party to be Mahadayi river water dispute, ये भी मैंने आपको करवाया हुआ क्वेश्चन।
रिवर वाटर डिस्प्यूट, तो वो कौन सी स्टेट्स है जिनके बीच में महादाई रिवर वाटर डिस्प्यूट है? महादाई रिवर कहाँ से निकलती है सर? ये कर्नाटका से निकलती है। कोई बोलेगा सर कहाँ से निकलती है? कर्नाटका से निकलती है। और सर इसको ना गोवा की लाइफलाइन बोलते हैं, महादाई रिवर को गोवा की लाइफलाइन बोलते हैं क्योंकि गोवा के बीच में से जाती है, ठीक है। अच्छा ये डिस्प्यूट किन तीन के बीच में? तो सर दो कर्नाटका से निकल रही है और गोवा से निकल रही है, तो दो तो स्टेट्स होंगी। तो उसके साथ साथ अगर ये कर्नाटका गोवा है तो आंसर क्या होना चाहिए आपका? महाराष्ट्र, कर्नाटका और गोवा जो है वो आपका आंसर होना चाहिए। वैसे ही कौन सा बोलते हैं? कावेरी वाटर डिस्प्यूट बोलते हैं कि कावेरी वाटर डिस्प्यूट बड़ा न्यूज में रहता है हमेशा, है ना। तो कावेरी वाटर डिस्प्यूट किसके बीच में होगा सर? तो कावेरी वाटर डिस्प्यूट होगा हमारा केरला के बीच में होगा, कर्नाटका के बीच में होगा, तमिलनाडु के बीच में होगा और पुडुचेरी के बीच में जो है वो हमारा ये डिस्प्यूट जो है वो देखने को मिलता है। तो आंसर आपको समझ में आ रहे होंगे ना यहाँ पे सभी को, ठीक है, आंसर समझ में आ गया यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चंस को आपने फटाफट करना है। चलिए, which schedule of the Indian constitution contains the name of states and their territory details, ये क्वेश्चन भी हमने किया हुआ है। मेरा कहने का मतलब है आप एक बार पेपर को सॉल्व करो, पेपर को सॉल्व करोगे आपकी सारे डाउट्स जो है वो क्लियर हो जाएँगे यहाँ पे, ठीक है। कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु और पुडुचेरी भी है, ये भूल गए, ठीक है। तो बताइए वो कौन सा शेड्यूल है जिसमें हमने स्टेट्स का नाम और टेरिटरी की डिटेल जो है वो की हुई है? तो सिंपल है यार, फर्स्ट शेड्यूल है। फर्स्ट शेड्यूल में इससे रिलेटेड जो है वो हमने बातें की हुई हैं। क्लियर हो गया सभी को, ठीक है, फर्स्ट शेड्यूल में है। चलिए, Which article of Indian Constitution reads it would be the responsibility of the union to safeguard the states from external threats and internal disturbances? ये क्वेश्चन भी मैं, अगर आप पुराने देखो कई बार आपको लगेगा, ठीक है, बाकी जैसे करते हैं ना, ये तो हमारे से ही हमारे से है। अगर आप मेरे पुराने सेशन लगाओगे ना तो मैंने तो बहुत एक साल से आपको पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे पता है मैंने कौन सा क्वेश्चन आपके लिए डाला हुआ है। तो कई बार इसको कर चुके हैं। ये बोल रहा है कि ये कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल में लिखा है कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है यूनियन की to safeguard the states from external threats and internal disturbances. 356, 355, 352, 360। बताइए भाई चौथे का आंसर क्या होगा, जल्दी बताएँगे चौथे का आंसर क्या होगा। और सेशन को लाइक करना और शेयर करना, दिस इज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो आप लोग ये जरूर जो है वो करेंगे मेरे लिए। जल्दी बताएँगे आंसर क्या होगा। तो आंसर क्या होगा? आर्टिकल 355 इज द राइट आंसर जो है वो आपको यहाँ पे मिलेगा। क्या आंसर होगा? आर्टिकल 355 में ये बात बोली, क्योंकि उस टाइम तो कई बच्चों ने क्वेश्चन गलत किया था। जब आप लक्ष्मीकांत को पढ़ेंगे, मैंने इंपॉर्टेंट बुक्स की भी लिस्ट आपको बताई है अभी मैंने रिसेंट, वैसे मैंने एक सेपरेट बुक भी बताई थी मेंस और प्री एग्जाम के लिए आपको इंपॉर्टेंट बुक्स कौन सी हैं, और अभी मैंने आपको जो है फिर से बनाई है। तो लक्ष्मीकांत में ये आर्टिकल दिया हुआ है, आर्टिकल 355, अच्छे से पढ़ेंगे इमरजेंसी सेक्शंस को, तो वहां पे आपको इसके बारे में पता लग जाएगा। Bankruptcy and Insolvency Code enacted by the Parliament India in 2060 was based on the report by, किसकी रिपोर्ट थी भाई जल्दी बताएँगे। बैंक्रप्सी Bankruptcy and Insolvency Code enacted by the Parliament of India in the year 2016 was based on which report? Urjit Patel committee, M V Kamath committee, Hasmukh Adhia committee या टी के विश्वनाथ कमेटी। तो आंसर होगा आपका, आंसर क्या होगा जल्दी बताएँगे। एम के, ये टी के है कि एम के था, I don't know. T K Vishwanath committee जो है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। One second, T K Vishwanath committee जो है दैट इज द आपकी सही आंसर जो है वो यहाँ पे बनेगा। यहाँ पे कई जगह पे एम के भी लिखा हुआ है, क्या हो रहा है इसको, ठीक है, टी के विश्वनाथ कमेटी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि with which of the following newspaper Mahatma Gandhi was associated as a editor. अब आप सभी को पता है कि गांधीयन थॉट से, गांधीयन थॉट से आप ये लगा लीजिए कि आपको फाइव टू एट क्वेश्चन जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, और ये लड्डू होते हैं क्वेश्चंस, ये आपको गांधीयन एरा से भी मिल सकते हैं और गांधी की लाइफ से भी जो है वो आपको क्वेश्चंस जो है वो देखने को मिल सकते हैं, और उनके लिखी हुई बुक्स और उनके किए हुए आंदोलन जो है वो सारों से आपको क्वेश्चन जो है वो देखने को मिलता है यहाँ पे, ठीक है ना। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे जल्दी बताएँ, कौन कौन से हैं यहाँ पे जो गांधी जी ने जो लिखा है। सो आप सभी को पता है कि दैट इज हरिजन तो उन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है, गुजरात दर्पण भी जो है वो यहाँ पे दिया हुआ है इन्होंने, ठीक है, ठीक है। और लास्ट आपका कौन सा होगा, दैट इज यंग इंडिया। आप मुझे बताएँगे जल्दी इंडियन ओपिनियन किसने दी है, इंडियन ओपिनियन किसने लिखा है भाई, जल्दी बताएँगे मुझे। तो यंग इंडिया, तो आंसर होगा दैट इज वन टू फोर, यहाँ पे वन टू आएगा, यहाँ पे वन टू फोर जो है वो यहाँ पे राइट आंसर, सॉरी वन टू फोर ऊपर दिया हुआ, one two four is the right answer बनेगा आपका, वन टू फोर ए आंसर होगा, A, A is the right answer होगा, one two four is the right answer बनेगा। तो गुजरात दर्पण, हरिजन और यंग इंडिया जो है वो गांधी जी उसके एडिटर थे। जल्दी, ठीक है, क्लियर हो गए सभी को। आई थिंक इसका वन थ्री फोर होना चाहिए, वन थ्री फोर होना चाहिए इसका, D is the right answer होगा मेरे हिसाब से। नहीं, बिल्कुल सही बोल रहे हैं, one three four is the right answer होगा इसका, वन थ्री फोर। ये वाला नहीं होगा, गुजरात दर्पण नहीं होगा, इंडियन ओपिनियन भी आएगा इसमें, राइट। मैं वही सोच रहा था, मेरे दिमाग में एक चीज जो है वो चल रही थी। तो आंसर आपका डी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा।
D is the right answer है, बिल्कुल सही बोल रहे हो आप लोग, वेरी गुड, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मेरे दिमाग में ना वो चल रही थी, दैट इज, uh, your, uh, Annie Besant. चलिए नेक्स्ट बताएँगे क्वेश्चन का answer. Consider the following statement regard to National Commission for Socially and Educationally Backward Classes formed in 2017. NCBC के बारे में यहाँ पे पूछ रहा है ये। एनसीबीसी के बारे में आप सभी को पता है, यहाँ पे एनसीबीसी जो है वो 102 अमेंडमेंट एक्ट के अंडर जो है उसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस जो है वो मिल चुका है। जैसे आपको एनसी, एससी जो है, एनसीएससी को, शेड्यूल कास्ट को, शेड्यूल ट्राइब को, इनको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस जो है वो मिल चुका है। उसी तरीके से आपके एनसीबीसी बिल को भी जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस जो है वो दे दिया। Yes, that was the new India, या that was the new India, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। सो बताइए भाई, पहली स्टेटमेंट कह रही है it has been given constitutional status. सबसे पहले कह रहे है it has been given the constitutional status, तो पहली, पहली स्टेटमेंट तो सही है। अगर पहली स्टेटमेंट सही है तो ये दोनों तो गए आपके, ठीक है। दूसरा, it has been replace another constitution name National Commission for Backward Classes, और इसमें एक नया क्लॉज जो है वो ऐड किया गया, has been added to constitution through a constitution amendment. तो आपका 338 में आपका दैट इज, आ, आता है एससी के लिए, 338 बी में आता है आपका एसटी, सॉरी ए में आता है एसटी के लिए, और 338 बी में आपका जो आता है वो बैकवर्ड क्लासेस आता है। और इस 338 बी से 102 अमेंडमेंट एक्ट से एचएस में भी जो है वो आपको इस बार जो है वो क्वेश्चन देखने को मिला था। तो जो आपके, ए, नाइन्टी नाइन्थ अमेंडमेंट से लेकर 106 अमेंडमेंट जो है आपके, इन सभी अमेंडमेंट को डिटेल में जो है वो आप लोगों ने पढ़ लेना, इनमें से एक क्वेश्चन तो आपको देखने को मिल जाएगा। तो B is the right answer जो है वो आपका बनेगा, 1 and 3 is the right answer आपका बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर मुझे बताइए जल्दी फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए कि बताइए कि वो कौन सी कमेटी है concern with the regulatory and economy of the expenditure. बताइए संसद की निम्नलिखित से कौन सी समिति व्यक्ति की नियुक्ति और मितव्ययिता से संबंधित है भाई, जल्दी बताएँ। Which of the following committee of parliament is concerned with the regularity and economy of the expenditure, जल्दी बताएँ क्या आंसर होगा। कौन सी कमेटी है? तो आप सभी को पता है कौन सी कमेटी है, that is public account committee जो है। तो मैंने कल आपको, जब मैंने आपको बताया था इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, तो मैंने आपको बताया था कि कमेटीज के ऊपर क्वेश्चन आता है, शेड्यूल्स के ऊपर क्वेश्चन आपको आएगा आएगा, फंडामेंटल राइट्स के ऊपर आएगा, इन पे फंडामेंटल ड्यूटीज, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जहाँ से क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है which of the following recommended the abolition of IAS, IPS and all India services, जल्दी बताएँगे।
Which of the following which of the following recommended the abolition of IAS, IPS and All India Services? All India Services कौन से आर्टिकल में आती हैं? ऑल इंडिया सर्विसेज कौन से आर्टिकल में आती हैं? आर्टिकल 312 में आती है। आप सभी को पता है आईएएस, आईपीएस और आईएफएस मतलब फॉरेस्ट सर्विसेज जो है ये आपकी ऑल इंडिया सर्विसेज में आती है। और अभी बोला जा रहा है कि जुडिशियल सर्विस को भी वो क्या कर रहे हैं, ऑल इंडिया सर्विसेज में कर सकते हैं। तो ये तीन ऑल इंडिया सर्विसेज होती हैं, ये पेपर में आ चुका है। तो ऑल इंडिया सर्विसेज की अगर बात की जाए तो वो कौन सी है जिसने रिकमेंड किया था कि आईएएस, आईपीएस और ऑल इंडिया सर्विसेज को हमें अबॉलिश कर देना चाहिए, तो वो आपकी थी राजमन्नार कमीशन जो है वो आपका राइट आंसर जो है वो यहाँ पे बनेगा। कौन सा है? राजमन्नार कमेटी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। इनमें से consider following statement regarding the new development bank, या जिसको ब्रिक्स बैंक भी जो है वो बोला जाता है। <coughs> इस क्वेश्चन को मैं स्किप भी कर सकता हूं अभी। ठीक है, पहली स्टेटमेंट देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, अभी तो इसके न्यू डेवलपमेंट बैंक के और भी मेंबर्स जो है वो बन चुके हैं, पाँच मेंबर। देखो न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है, न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है, ये बैंक जो है वो 2014 में जो है वो बना था और इस बैंक में आपके पाँच मेंबर जो ब्रिक्स के हैं वो तो इंक्लूडेड है। अभी इसमें चार मेंबर्स जो है वो भी ऐड कर दिए। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि न्यू डेवलपमेंट बैंक के चार नए मेंबर्स जो है वो कौन से हैं। तो दूसरी चीज ये बोल रहा है कि all the BRICS countries except Brazil its member, तो ये तो गलत ही होगी स्टेटमेंट। इसका हेडक्वार्टर शंघाई में है और प्रेजेंटली इसको एमवी कमात, मतलब उस टाइम पे एमवी कमात जो थे वो इसके पहले दैट इज, uh, हेड जो है वो बने थे। तो यहाँ पे टू एंड थ्री जो है वो यहाँ पे स्टेटमेंट जो है यहाँ पे सही जो है वो यहाँ पे आनी थी। तो यहाँ पे आप ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक के मुझे मेंबर्स के नाम बताइए जो नए बने हैं। जो मैं पूछ रहा हूं उसका जवाब दो जल्दी फटाफट। 2014 में बना ब्रिक्स बैंक जिसको न्यू डेवलपमेंट बैंक भी बोलते हैं। अभी रिसेंटली इसके नए मेंबर्स जो है वो कौन-कौन बने हैं ये बताइए आप मुझे फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया से related. Attorney general of India आप सभी को पता है कि that is it is a like आपका वकील होता है सरकार का। तो अगर आप सरकार पे केस करते हैं तो अटॉर्नी जनरल पे ही आप क्या करेंगे, उससे लड़ेंगे। तो कह रहा है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो उसके रिगार्डिंग जो है वो करेक्ट है। तो पहला बोल रहा है the person appointed as attorney general of India can do private legal practice while remaining in the post. मतलब जब आपका अटॉर्नी जनरल बना है तो वो लीगल प्रैक्टिस अपनी प्राइवेट प्रैक्टिस भी कर सकता है। He is eligible to sit in both the house of parliament but he can't sit in the joint sitting of the two houses. ठीक है, ये स्टेटमेंट गलत है। It is mandatory of attorney general to resign from his post when the government of which appointed him her changes. ऐसा कहीं पे भी नहीं लिखा कि जैसे ही गवर्नमेंट बदलेगी तो इसको भी रिजाइन करना पड़ेगा, और जब तक प्रेसिडेंट इसको नहीं निकाल देता तब तक यहाँ पे ये यही बना रहेगा। तो वन ओनली जो है वो यहाँ पे स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पे सही जो है वो आपकी बन जाती। तो आंसर्स आपके आते रहने चाहिए।
बिल्कुल प्रवीण कुमार, हम जरूर जो है वो आपके लिए उससे रिलेटेड, डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड और आपके गांधी थॉट से रिलेटेड, इससे रिलेटेड सीरीज भी लेकर आएँगे, ठीक है, डोंट वरी। इजिप्ट बोल रहे हैं, यूएई बोल रहे हैं, इथोपिया बोल रहे हैं एंड सऊदी अरेबिया बोल रहे हैं, ईरान, यूएई, अबू धाबी बोल रहे हैं। दोबारा एक बार सोच लो क्या बोलना है, ठीक है। कौन कौन इसका मेंबर बना है ब्रिक्स बैंक का? चलिए, अरे ब्रिक्स नेशन में अर्जेंटीना आया नहीं आया वो बात की बात है। चलिए बताइए, National Institute of Mental Health Rehabilitation to be set up at which state? वैसे ये करंट का क्वेश्चन है बट फिर भी चलो मैंने आपसे पूछ लिया। National Institute of Mental Health Rehabilitation कहाँ पे है भाई? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गोवा या महाराष्ट्र में? जल्दी बताएँगे आंसर। कमेंट सेक्शन रुकना नहीं चाहिए, धड़ल्ले से आपके आंसर आने चाहिए, क्योंकि यही एक टाइम है जिस टाइम पे आप लोग जो है वह प्रैक्टिस कर सकते हैं और ये हाई टाइम है आप सभी के लिए, आप सभी के लिए हाई टाइम है ये। अरे मेंबर्स कहाँ पूछे मैंने ब्रिक्स को ज्वाइन कर रहे हैं, मैं नॉन न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात कर रहा हूँ यहाँ पे। देखो पूरा स्पाइडर जी क्या करते हो आप कभी कभी, <clears throat> पूरा चिट्ठा लिख दिया इसने, ये ब्रिक्स के नए मेंबर हैं, ये ये हैं, ये मैंने नितिन सर की क्लास में पढ़ा है और ये मैंने कर दिया, बट जो आपने पूछा वो नहीं पता मुझे, ठीक है ना, तो वो ऐसे नहीं करना होता। तो आंसर जो है वो मध्य प्रदेश जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। चलिए नेक्स्ट बोल रहे हैं, which programme had Election Commission of India launch in verification of voters name, new registration changes और correction in the voter ID cards for the 2019 general election. तो वीवीपैट की फुल फॉर्म जो है वो यहाँ पे पूछ रहा है आपसे, जल्दी बताएँगे आंसर, ठीक है। वीवीपैट भी है और न्यू रजिस्ट्रेशन चेंजेस जो इलेक्शन कमीशन ने जो किए थे 2019 जनरल इलेक्शंस के लिए उस टाइम पे, तो जो इलेक्शन कमीशन तो अभी भी है, तो आपको पता होना चाहिए कि वो प्रोग्राम जो है वो कौन सा है। तो आंसर होगा voter verification and information programme जो है वो उस टाइम पे इलेक्शन कमीशन ने जो है वो किया था। और इलेक्शन कमीशन को पढ़ के जाना, क्योंकि इलेक्शन कमीशन जो है पेपर के लिए इलेक्शन कमीशन को अच्छे से पढ़ जाना, और जो भी चेंजेस अभी इसमें हुए हैं, इसका जो बिल पास हुआ है उसको पढ़ के जाना कि, और इलेक्शन कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल बेस पे भी पढ़ के जाना, क्योंकि ये एक permanent that is constitutional body है, तो इस पे क्वेश्चन आपको पूछ सकता है वो, ठीक है। चलिए, the MBH project of under construction Subarnarekha port is coming up in which of the following state? Subarnarekha project जो है वो कहां पे आ रहा है, जल्दी बताएँ। सुबर्णरेखा पोर्ट, सुबर्णरेखा आप सभी को पता है, दैट इज ये नदी कहां पे मिलेगी आपको, किस एरियाज में आपको निकलती हुई मिलेगी, जल्दी आंसर देंगे यहाँ पे। सुबर्णरेखा, देखो ये क्वेश्चन उस टाइम पे पूछा गया था, बट ये अभी भी तो है। तो एमबीएच आपका project under construction Subarnarekha port जो है वो कहां पे आपका आएगा, दैट इज आंसर आएगा आपका Orissa is the right answer जो है वो आपका बनेगा।
चलिए, where is the newly established Bankruptcy Insolvency Board of India headquarter at? Insolvency and bankruptcy, जल्दी बताएँगे आंसर, जल्दी बताएँ, एक मिनट दे दीजिए। इसका आंसर मैं ना आपको थोड़ी देर में बता देता हूँ, ठीक है। अगर आपको पता है तो मेरे को, मेरा ना इसमें एग्जैक्टली दो चीज़ों में कंफ्यूज हूँ मैं, तो इसको मैं आखिरी में आपको बताता हूँ, ठीक है। इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी जो आपका एक्ट है वो 2016 में आया था, ये आप नोट डाउन कर लेना। 2016 में जो है वो इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी बोर्ड जो है वो आपका ये दैट इज आपका दैट इज, uh, एक्ट जो है वो आपका उस टाइम पे आया था। इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी एक्ट जो है वो आपका, ठीक है। तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपको मिलेगा न्यू दिल्ली में, ठीक है, ये लिख लीजिएगा आप, ये न्यू दिल्ली में जो है वो आपको मिलेगा। कहाँ पे? न्यू दिल्ली में आपको इसका हेडक्वार्टर जो मिलेगा। मैं मुंबई में और इसमें थोड़ा सा जो है वो कंफ्यूज जो है वो हो गया था। चलिए, the gap between the two neurons, यहाँ पे साइंस के क्वेश्चंस हैं, जल्दी बताएँ। The gap between the two neurons is called dendrite, synapse, axon या इंपल्स। यहाँ पे मैं साइंस के हैं तो नितिन सर नहीं है तो मैं थोड़ा आंसर्स आपको यहाँ पे बता दूँगा। तो आंसर बताइए भाई जल्दी क्या होगा। दैट इज साइनेप्स जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। उसके बाद Louis Pasteur was associated with, Louis Pasteur जो है वो special creation theory of spontaneous generation, theory of biogenesis या नन ऑफ दिस, किसके लिए होंगे जल्दी बताएँ।
Louis Pasteur was associated with the theory of special creation, theory of spontaneous generation, theory of biogenesis या none of the these. So answer होगा थ्योरी ऑफ बायोजेनेसिस जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। उसके बाद वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे जो है वो कब ऑब्जर्व जो है वो किया जाता है? ये तो एनवायरनमेंट के सेक्शन में मैंने आपको कई बार कहा है कि वर्ल्ड बायोडाइवर्सिटी डे जो है वो आपसे पूछा जाएगा। तो मई 22, मार्च 22, जून 23 या अप्रैल 16। सो आंसर जो है वो आपका क्या आएगा? मई 22 जो है। और इस साल का जो है वो थीम जरूर पढ़ लेना 2023 का। 2023 का थीम जो है वो आपने जरूर जो है वो पढ़ लेना। Ultraviolet radiation from sunlight causes the reaction that produce which of the following? UV rays मैंने कितनी बार बताया है कि जो रेडिएशन जो आती हैं उनकी वजह से क्या बनती है हमारी अर्थ के आसपास? CO, SO2, O3 या फ्लोराइड्स। जल्दी बताएं आंसर क्या होगा। देखो हमारी धरती के आसपास जो है वो आपको O3 जरूर देखने को मिलेगा जिसको आप ओजोन बोलते हो, बट ओजोन बनने का कारण भी जो है वो आपका यूवी रेज ही होती है। तो आंसर O3 जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। नेक्स्ट आता है food cans are coated with tin and not with the zinc because food cans are coated with tin and not with the zinc because zinc is costlier than tin, zinc has higher melting point than tin and zinc is more reactive than tin and zinc is less reactive than the tin. ऐसा क्यों होता है कि that food can जो है उनको हम, uh, coated with tin and not with the zinc? तो आंसर सिंपल आएगा, जब भी हम कोई चीज ऐसे कोटेड करते हैं तो हम उसमें रिएक्शन देखते हैं कि भाई उसका रिएक्टिव कितना है। तो यहाँ पे zinc is more reactive than the tin है, इसीलिए हम टिन को क्या करते हैं, यूज करते हैं, इसीलिए हम टिन को क्या करते हैं, यूज करते हैं। Next question, a solution turns red litmus blue, it pH is, uh, like to be. A solution turns red litmus to blue, जब भी वो रेड लिटमस को ब्लू में चेंज करेगा तो उसका पीएच लाइकली टू बी क्या होगा, वो बेस होगा कि एसिडिक होगा, ये यहाँ पे आपको पता लग जाएगा। 1 4 5, तो 6 से आपका 7 पॉइंट से आपका जो है वो नीचे होता है, 7 से नीचे होता है तो हम उसको क्या बोल देते हैं, that is, uh, that is acidic बोल देते हैं, उससे ऊपर होता है तो हम उसको बेस बोल देते हैं। तो आंसर जो है वो यहाँ पे 10 जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। उसके बाद है which of the following has the highest velocity, इनमें से किसकी सबसे ज्यादा हाईएस्ट वेलोसिटी होगी, कॉस्मिक रेज, लाइट, इलेक्ट्रॉन या सुपरसोनिक वेव, किसकी होगी, जल्दी बताएंगे answer. General knowledge, I have read Balokhra in Hindi but my medium in English. I have Himachal Darpan in English to read but in confused to buy. Akshay आप हमें ना एक बारी कॉल कर लेना 78148, अभी तो मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है यार, क्योंकि क्लास में है 90 क्वेश्चंस हैं, उसके बाद आपकी पटवारी की भी एचपीजीके की क्लास है, तो आप मुझे इस नंबर पे कॉल कर लेगा, I will tell you that कि आपको किस तरीके से होगा, ठीक है। सो अभी के लिए असुविधा के लिए खेद है, आप मुझे बता देना। तो लाइट इसका है जिसकी वेलोसिटी आपको सबसे ज्यादा मिलेगी, ठीक है। चलिए Einstein was awarded Nobel Prize for which of the following theories? किस थ्योरी के लिए आइंस्टाइन को जो है वो नोबेल प्राइज जो दिया गया था? नोबेल प्राइज इस साल के भी पढ़ के चले जाना, इस साल मतलब कि 2023, ठीक है, 2023 के नोबेल प्राइज जरूर पढ़ के जाना, किसको क्या मिला और किस चीज के लिए मिला, और पहला किसको मिला और जो फेमस पर्सनैलिटीज हैं जो ऑल ओवर द वर्ल्ड उनको किस लिए मिला था, ठीक है, ठीक है। सो आंसर होगा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए जो है वो आइंस्टाइन को क्या दिया गया था, नोबेल प्राइज जो दिया गया था। Sun is getting energy from which of the following? ये तो कितनी बार बताया भाई, न्यूक्लियर फ्यूजन बताया हुआ है आपको, और न्यूक्लियर फ्यूजन भी जो है वो बताया हुआ है, ठीक है ना। न्यूक्लियर फ्यूजन आपका जनरली कहाँ पे होता है, आपके दैट इज एटॉमिक बॉम्ब में आपका न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, आपके जितने न्यूक्लियर प्लांट्स होते हैं वहां पे आपको फ्यूजन देखने को मिलेगा, और फ्यूजन जो है वो आपको हाइड्रोजन बॉम्ब में देखने को मिलता है, और दैट इज योर सन में भी आपको न्यूक्लियर फ्यूजन देखने को मिलता है। तो आंसर जो है वो सी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा, ठीक है। उसके बाद xylem in plants are responsible for, xylem क्या करता है जल्दी बताएं, जाइलम क्या करता है, जाइलम ट्रांसपोर्ट क्या करता है, फूड करता है, वाटर करता है, अमीनो एसिड करता है या ऑक्सीजन करता है। सो आंसर होगा दैट इज ट्रांसपोर्ट, वाटर जो है वो आपका करता है, दैट इज जाइलम, ठीक है। Next, which of the following is not component of chlorophyll? इनमें से कौन सा एक क्लोरोफिल का कंपोनेंट जो है वो नहीं है, कैल्शियम, कार्बन, मैग्नीशियम या हाइड्रोजन? जल्दी आंसर करेंगे। देखो ये क्वेश्चन 2019 के हैं तो आपको एक बार अटेम्प्ट कर लोगे तो काफी फायदा जो है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आंसर जो है वो क्या होगा यहाँ पे, कौन सा क्लोरोफिल का पार्ट जो है वो आपका नहीं है। सो कार्बन भी है, मैग्नीशियम भी है, हाइड्रोजन भी है और कैल्शियम जो है वो इसका पार्ट जो है वो आपको नहीं मिलेगा। चलिए, which one of the following is also called the power plant of the cell? इसमें किसको power plant of the cell भी जो है बोला जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में पूछा गया, बड़ा आसान क्वेश्चन था। माइटोकॉन्ड्रिया को जो है, माइटोकॉन्ड्रिया को जो है आपको क्या बोला जाता है, the power house of the cell जो है वो बोला जाता है, ठीक है। अब next question, my favourite part, <laughs> ठीक है, माय फेवरेट पार्ट आ चुका है। Science is not my part, but yeah I want to give you the that idea that आपको कौन कौन से सेक्शन से जो है वो क्वेश्चन जो है वो आ सकते हैं। तो लो, which of the following gave the Indians as a share in the administration of their own country for the first time? कौन से में शेयर जो है वो दे दिया गया था भाई? Which of the following acts gave the Indians a share in the administration of their own country for the first time? 1833, 53, Council Act 1861 या Morley Minto reforms. So first time Indians को ऐड करना शुरू जो है वो हमने कौन से एक्ट में किया था? दैट इज आपने सुना होगा राजा बनारस वगैरह, पट महाराजा पटियाला, है ना, सर दिनकर राव। तो इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। नेक्स्ट है which of the following who was a governor general only not the viceroy. इनमें से कौन से सिर्फ एक गवर्नर जनरल है, वाइसरॉय नहीं है। तो वाइसरॉय आपके 1958 के एक्ट के बाद आपके बने थे, है ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 के बाद आपके जो है वो क्या बने थे, दैट इज गवर्नर जनरल को चेंज करके वाइसरॉय बना दिया था। लॉर्ड कैनिंग फर्स्ट थे। तो Lord Ellenborough, Lord Earl of Mayo, Lord Northbrook या लॉर्ड लिटन, इनमें से कौन सा जो है वो आपको क्या मिलेगा, दैट इज सिर्फ और सिर्फ क्या मिलेगा, governor general, that is Lord Ellenborough. Ellenborough वही है जिसके टाइम पे सिंध को जो है वो एनेक्स जो है वो किया गया था। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। क्लियर हो गया सभी को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए कि when did the Akalis take the keys to the Golden Temple at the Amritsar and appointed a new manager? Akalis ने कब जो है अमृतसर में स्वर्ण मंदिर की चाबी कब ले ली और नया प्रबंधक नियुक्त किया था? तो अकाली एक्ट आपको सभी को पता होगा कि उस टाइम पे कब हुआ था। तो आंसर होगा 1921 में जो है वो ये आया था। उसके बाद इसको फिर से अमेंड किया गया था 1925 में। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। मैं थोड़ा जल्दी में इसलिए भी करवा रहा हूं थोड़ा सा क्योंकि 90 क्वेश्चन है हमारे और आगे भी सेशन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। वेरी गुड, ठीक है। सेशन को लाइक करते जाना है आप लोगों ने और शेयर भी करते जाना है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है which of the following was the paper of Annie Besant. तो एनी बेसेंट का कौन सा पेपर है यहाँ पे बताइए। तो न्यू इंडिया तो बता दिया गया था मेरे को, न्यू इंडिया तो मुझे सौरभ ने बताया था, the star dawn of Indian patriot. तो आंसर होगा कॉमन व्हील जो है वो उन्होंने लिखा था। तो New India and Commonweal are the very important. और एनी बेसेंट ने 1916 में होम रूल मूवमेंट को भी जो है वो स्टार्ट जो है वो किया था, ठीक है। तो 31 का डी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। नेक्स्ट है Anasuya Ben, one of the Gandhi's main lieutenant was the sister of, जल्दी बताइए। Anasuya Ben one of the Gandhi's main lieutenant was the sister of, तो अंबालाल साराभाई, जमुना लाल बजाज, घनश्याम दास, वालचंद हीराचंद। ये क्वेश्चन शायद आप लोगों को ना पता हो, बट इसको रट्टा मार लो, क्या पता रिपीट में क्वेश्चन आ जाए। तो A is the right answer बनेगा, A is the right answer जो है वो आपका बनेगा। गांधीयन थॉट के जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो आपको मैं दे दूंगा और आपको जब मैं एमसीक्यूज कराऊंगा तो उनको थोड़ा रट्टा मार लेना। कुछ सेक्शंस ऐसे हैं जहां से क्वेश्चन हिट, हिट करता ही करता है, तो वो सेक्शन हमारे को ध्यान में रखते हैं, ठीक है। चलिए, which of the following national leaders was to take up the case of prisoners of Meerut conspiracy case? Meerut conspiracy case को किसने लड़ा था भाई, जल्दी बताएंगे। वल्लभ भाई पटेल, राजेंद्र प्रसाद, मोतीलाल नेहरू या एमसी छागला। तो आंसर होगा आपका एमसी छागला जो है वो यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चंस को नोट डाउन करना है, क्वेश्चन को देखना है यार कहाँ से क्वेश्चन आए हैं। ये पेपर करने का मेन मुद्दा ये है, और एक आधा क्वेश्चन जो है वो आपको शायद पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए, Of the following who represent the untouchables in the Shimla Conference convened by the Lord Wavell in 1946? Lord Wavell conference में किसने अनटचेबल्स को जो है वो रिप्रेजेंट जो है उस टाइम पे किया था? जल्दी बताएं। अगर यहाँ पे <laughs> गलती से भी बी आर अंबेडकर होते तो लोगों ने बी आर अंबेडकर जो है वो लिख देना था। तो आंसर क्या है? जगजीवन राम, ज्योतिबा फुले, शिवाराज या ई वी रामास्वामी नायकर। तो बताइए भाई <coughs> क्या आंसर होगा? शाबाश। तो आंसर होगा शिवराज जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। चलिए, under whose presidentship the first session of Indian Science Congress Association was held in Calcutta in 1914? भाई बताइए कि सब that is under whose presidentship जो आपकी फर्स्ट इंडियन साइंस कांग्रेस हुई थी कलकत्ता में 1914 में। आशुतोष मुखर्जी, जगदीश चंद्र बोस और your that is George Everest या जेम्स थॉमसन, किसके भाई हुई थी भाई जल्दी बताएं। तो आंसर होगा आपका Ashutosh Mukherjee is the right answer जो है वो आपका बनेगा, आशुतोष मुखर्जी। सेशन बढ़िया लग रहा है तो लाइक कर दो एक बारी और शेयर भी कर दो। अभी बताओ भाई अच्छा लग रहा है? एक बारी प्रैक्टिस हो जा रही है ना सभी क्वेश्चंस की, मिक्स क्वेश्चंस हैं। Motilal who presided over the Amritsar session of All India Congress in 1919? So All India Congress का जितने भी, मैंने आपको कल भी बताया था कि आईएनसी के सेशन से, जब मैंने बुक्स बताई थी तो आपको बताया था कि आईएनसी के सेशन से आपको क्वेश्चंस आते ही आते हैं, किस सेशन में क्या हुआ ये भी क्वेश्चन आते हैं, और गांधी जी ने कौन कौन सा सेशन अटेंड किया था वगैरह, उधर से भी क्वेश्चन आपको बन जाते हैं। तो यहाँ पे आंसर होगा मोतीलाल नेहरू, यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। तो वन बाय वन सभी सेशंस को एक बार देख लेना, विकीपीडिया पे भी आपको जो लग जाएगा, ठीक है। चलिए बताइए भाई, of the following where was the open first medical college for women in 1917? First medical college women का कहां पे हुआ था? 1916 में कहां पे ओपन हुआ था? फर्स्ट वुमेन यूनिवर्सिटी अलग है, वो पुणे वाली अलग है, ठीक है। 1916 में डी के कार्वे करके जो यूनिवर्सिटी, जो फर्स्ट वुमेन यूनिवर्सिटी थी, दैट इज अनदर थिंग। यहाँ पे पूछ रहा है first medical college for women in 1916 में कहाँ खुला था, तो वहां आएगा आपका दिल्ली में जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, of the following who wrote a commentary on the Bible. इनमें से किसने कमेंट्री लिखी थी बाइबल पे? Mohammad Qasim Nanautavi, sir Edwin Arnold, Syed Ahmad Khan and Vivekananda. बताएं भाई किसने लिखी थी? 90 क्वेश्चंस हैं, 90 क्वेश्चंस को फटाफट करना है हमने। वहां पे आपको 3 घंटे मिलेंगे 200 क्वेश्चन करने के लिए। तो आंसर आएगा सैयद अहमद खान जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। नेक्स्ट है, where was the centre of Ahmadiyas established in Pakistan after the partition of India?
Where was the centre of Ahmadiyas? Ahmadiyas आपको पता होगा। It established in Pakistan after the partition of India. Rabwah, Karachi, Rawalpindi या पेशावर। अब यहाँ पे देख के आपको लग रहा है पता where was the centre of India established in Pakistan कौन सा होगा, तो पाकिस्तान की जगह है, तो आंसर क्या होगा? रबवा जो है वो यहाँ पे राइट आंसर होगा। और अहमदियाज उस टाइम पे न्यूज में भी था, अहमदियाज न्यूज में था और न्यूज के रिगार्डिंग जो है वो वहाँ पे उन पे बड़े अत्याचार होते हैं, उनको माना नहीं जाता कि वो मतलब उनको छोटा एक लेवल पे माना जाता है, ठीक है यार इंडिया से आए, इंडियन मुस्लिम्स को तो वैसे ही नहीं माना जाता, वो बोलते जो यहाँ के थे वो बड़े प्राउड है, एक सेट ऑफ मेंटेलिटी वैसी है, ठीक है। नेक्स्ट है when was the Kanya Mahavidyalaya founded in Jalandhar by the Arya Samaj? Arya Samaj के द्वारा कन्या महाविद्यालय फाउंडेड कब किया गया? पाँच जून उन्नीस अठारह सौ छियानवे, चौदह जून अठारह, ऐसे क्वेश्चंस थोड़े से स्किपेबल होने चाहिए मेरे हिसाब से। आपको ईयर पता है बट आपको डेट नहीं पता है, तो ऐसे क्वेश्चंस पे रिस्क मत लेना, क्योंकि देखो जून की डेट दे दी है और बच्चे को इतना डीप जो है वो आपको नहीं पता होता। तो यहाँ पे आंसर जो है वो चौदह जून अठारह सौ छियानवे, बट ऐसे क्वेश्चंस को स्किप किया करो, तुक्के मत मारना, क्योंकि अगर तुक्का मारा तो शायद ऐसा भी हो सकता है कि आप गलत आंसर कर दो, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि आप गलत आंसर में ज्यादा ना जाएं। और गुड अटेम्प्ट क्या होता है, वन फोर्टी, वन फिफ्टी तक आपका गुड अटेम्प्ट होता है अगर आपके सही है, फिर तो सोचो कि भाई मेंस की तैयारी कर लो, ठीक है। Which of the following is not correct about the Faraidi movement? अब देखो ये सोशल रिलीजियस रिफॉर्म से कितने क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे पूछ लिए गए हैं आपसे। इनमें से कौन सी फैरजी मूवमेंट से रिलेटेड बात सही नहीं है, ठीक है। So it is, uh, it is founder was Shariatullah, it is advocated the observance of the obligatory duties of the Islam, it condemned the worship at the shrines of various Islamic saints, and its leader preached Persian and Urdu only. Now बताओ यहाँ पे क्या आंसर होगा। यहाँ पे अभी तो 40 क्वेश्चंस हुए हैं, 41 हुए हैं, तो आंसर होगा its leaders preached in Persian and Urdu only. ये गलत स्टेटमेंट है, बाकी सभी के सभी। और शरीयतुल्लाह तो सोशल, अगर आप, uh, दैट इज स्पेक्ट्रम को भी पढ़ते हैं दैट, uh, तो यहाँ पे आपको जो, uh, दैट इज मुस्लिम, uh, रिफॉर्म्स जो हुए थे वो आपको पढ़ने हैं यहाँ पे, ठीक है। Next, Which of the following act removed ban on the missionaries to preach Christianity and granted an annual grant of rupees 1 lakh for education? Following act removed ban on the missionaries. ये मैं क्वेश्चन करवा चुका हूं कि वो कौन सा एक एक्ट था जिसमें ब्रिटिशर्स ने क्रिश्चियन मिशनरीज को ओपन कर दिया कि वो खुलेआम जो है वो दैट इज अपने धर्म के जो है प्रचार कर सकते हैं और annual grant of 1 lakh of education जो उस टाइम पे जो है वो ग्रांट की गई थी। बताइए वो कौन सा है? सो सिंपल है, दैट इज चार्टर्ड एक्ट 1813। ये वही एक्ट है जिसको मैं बार बार चीख चीख के बोलता हूं कि जिसमें मोनोपोली जो है वो ब्रिटिशर्स की ट्रेड में हटा दी गई थी, except the China and trade in tea. तो ट्रेड विद चाइना टी अभी भी थी अठारह सौ तेरह में, बाद में 33 में ये भी छीन ली थी इनसे।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। When and where was open the first female school in the Punjab? First female school in Punjab कब खुला था? 1850 लाहौर, 1852 जालंधर, 1856 रावलपिंडी and 1840 and the Ludhiana. Modern history से क्वेश्चन काफी ज्यादा आते हैं आपको और मॉडर्न हिस्ट्री बड़ी इंपॉर्टेंट है, ज्योग्राफी, मॉडर्न हिस्ट्री और पॉलिटी। बट याद रखना कि अगर आपने एचपीजीके को स्किप किया तो आपका पेपर क्लियर नहीं होगा, ये मैं आपको बता दूं। एचपीजीके में 60 के 60 आते हैं, 60 में से 40 क्वेश्चन ठीक होने चाहिए आपके। मैं क्यों बोलता हूँ 20 का गैप इसलिए लेता हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं आप रह जाते हैं, कुछ को छोड़ते हो कुछ को रिस्क लेते हो, तो वो 40 टू 45 का एरिया जो है वो बीच में आप रहना चाहिए, बट 30 पे आ गए तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। सो आंसर होगा आपका 1856 रावलपिंडी जो है वो राइट आंसर जो है वो बनेगा यहाँ पे। चलिए, who of the following was a great British artist of the art of miniature paintings? ये आर्ट एंड कल्चर से आपको यहाँ पे क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो बताइए which of the following was a great British artist of the art of miniature paintings? तो Tilly Kettle, John Smart, Arthur Davis या जॉन जेफनी। तो बताइए आंसर क्या होगा? जॉन स्मार्ट जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर आ गया, मैं तो अभी देख रहा हूँ आप लोगों के answers. Very good, very good. Session को शेयर भी करते जाना है आप लोगों ने, ठीक है। 50 से ऊपर टपाओ इसको, 50 से ऊपर जाने चाहिए बच्चे। चलिए, which of the following is correct about the Jamaat Islami? Jamaat Islami से रिलेटेड कौन सी चीज जो है वो यहाँ पे सही है? It was founded in 1940. It published in literature in Persian and Urdu. It brought out the periodicals and it stood for universal brotherhood. Hence it encouraged interreligious studies. इसमें से कौन सी बात सही है? तो ये आपका आर्ट एंड कल्चर से थोड़ा सा आ जाता है, तो आंसर जो है वो आपका आ जाएगा it brought out 4 periodicals. Art and culture से ये लगा लो आपको 10 क्वेश्चन तो देखने को मिलेंगे मिलेंगे, मतलब 8 से 10 क्वेश्चन तो आपको देखने को मिलते हैं आर्ट एंड कल्चर से। बड़ा रेयर होगा कि आपको बहुत कम क्वेश्चन जो है वो यहाँ से मिल जाए। चलिए, which of the following who was not the leader of Hindu Mahasabha? Hindu Mahasabha पे तो हमेशा क्वेश्चन आता है। 1915 में आपका हरिद्वार जो है वो इसका हेडक्वार्टर होता था। मदन मोहन मालवीय जो है वो इसके मेन संस्थापकों में से इनका नाम आ जाता है। तो लाला लाजपत राय, लाला हरदयाल, बी एस मुंजे, स्वामी श्रद्धानंद, इनमें से कौन सा है जो कि आपको लगता है कि that is not the leader of your, uh, Hindu Mahasabha? तो दैट इज लाला हरदयाल जो है वो इसके मेंबर नहीं थे। लाला लाजपत राय भी इसके मेंबर थे, बी एस मुंजे भी इसके मेंबर थे, स्वामी श्रद्धानंद भी जो है वो इसके मेंबर आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पे। ठीक है, क्लियर हो गया सभी को, समझ में आ गया ना सभी को? चलिए, Namdhari leader Baba Ram Singh was the disciple of, Namdhari leader Baba Ram Singh was the disciple of Atar Singh, Hari Singh, Baba Budh Singh, Balak Singh. जल्दी बताएंगे आंसर क्या होगा।
फटाफट आंसर बताएंगे सभी के सभी, क्या आंसर होगा यहाँ पे। सो, यहाँ पे बालक सिंह जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। चलिए, which of the following indices is now used by the Reserve Bank of India to measure the rate of inflation in India? क्या आंसर आएगा? इन्फ्लेशन को रेट करना हो तो किसको यूज करता है Reserve Bank of India? Nasdaq index, BSE index, consumer price या होलसेल प्राइस इंडेक्स? किसको करता है? दैट इज योर आरबीआई जो है वो किसको देखता है? दैट इज कंज्यूमर। देखो यही नहीं, दोनों में से आपको आंसर चूज करना है। वो दोनों ऐसी फालतू के उसने डाल दी, उसको पता ही नहीं लगा क्या डालना। <coughs> बिल्कुल सही बोल रहे हो बालक सिंह, यहाँ पे राइट आंसर है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल सही बोल रहे हो, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ये तो कई बार जो है वो आपको नितिन सर ने इकोनॉमिक्स की क्लास में भी जो है वो करवा दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट है, the following actor factor was not considered by the 14 finance commission determine the state share in the divisible pool. अब मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे आपको 15 फाइनेंस कमीशन और 16 दोनों को ध्यान में रखना, और फर्स्ट फाइनेंस कमीशन और फाइनेंस कमीशन को थोड़ा सा 280 को भी, आर्टिकल 280 को भी अच्छे से जो है वो पढ़ लेना। तो 49th का आंसर जो है वो क्या आएगा? दैट इज डेमोग्राफिक चेंज जो है वो नहीं इसमें कंसर्न जो है वो रखा जाता, बाकी सारी चीजें कंसर्न जो है वो रखी जाती है। नेक्स्ट है, as per the report on Indian state of forest 2017, what is the percentage of coverage forest area in total geographical area of the country? तो आपने 2021 का फॉरेस्ट रिपोर्ट जो है वो पढ़ जानी है। एज मच अगर आपने कोर्स बाय करते हो तो उसमें पूरी फॉरेस्ट रिपोर्ट जो है वो आपके साथ एक्सप्लेन की होती है। एनवायरमेंट के लेक्चर्स में पूरी फॉरेस्ट रिपोर्ट जो है वो मैंने डिस्कस जो है वो की गई है। तो उस टाइम पे सिर्फ देखो यहाँ पे सिर्फ फॉरेस्ट एरिया की बात कर रहा है, total forest plus tree cover की एरिया की बात नहीं कर रहा, तो 21.54% अकॉर्डिंग टू दैट आएगा। आप लोग मुझे पता कर लेना दैट इज 2021 में क्या था, ठीक है। चलिए, what is the purpose of setting of a small finance bank in India? हमने स्मॉल फाइनेंस बैंक को क्यों रखा है भाई, जल्दी बताएं। स्मॉल फाइनेंस बैंक क्या है कि ये क्रेडिट टू स्मॉल बिजनेस के लिए होते हैं, credit to small and marginal farmers के लिए होते हैं, encourage young entrepreneurs to set up business particularly in the rural areas. Small finance bank जो है वो जनरली हमने रूरल एरिया में हमने जो हमारे business unit, small business units होती है और जो फार्मर्स होते हैं, स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स जो होते हैं, और खासकर ध्यान में रखना कि जब हम एमएसएमई को पढ़ते हैं तो एम एस और एमई का क्या टारगेट होता है, और अगर हम स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स की बात करते हैं या बिग फार्मर्स की बात करते हैं तो किस बेस पे हम उनको डिसाइड करते हैं कि वो बड़े हैं, ठीक है। वेरी गुड स्पाइडर, ठीक है। सो आंसर होगा 1 एंड 2 ओनली जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। चलिए, Which of the five year plan was terminated year before its original term? वो कौन सा प्लान है जो कि आपका टर्मिनेट कर दिया गया था, उसके ओरिजिनल मतलब पूरा का पूरा ईयर जो है वो उसका पूरा नहीं आया। तो फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवेंथ। मैंने फाइव ईयर प्लान के बारे में भी आपको बोला था कि फाइव ईयर प्लान को अच्छे से पढ़ना, वहाँ से क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ पे फिफ्थ प्लान जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। आपने अगर पिछली वीडियो लगाई होगी तो उसमें आपको पता लगेगा कि जहाँ पे आपको क्वेश्चंस मैंने बताए थे कि कहाँ कहाँ से आपको पेपर में पूछे जाते हैं। Gross fiscal deficit of the state government is financed by, gross fiscal deficit जो है वो स्टेट गवर्नमेंट की किसके द्वारा फाइनेंस की जाती है? Market borrowings, printing currency, loans from the central government या एक्सटर्नल बोरोइंग। बताइए क्या आंसर होगा। तो आंसर आपका होगा दैट इज मार्केट से पैसा और that is loans from the central government. अभी आपने देखा होगा कितनी आपदा जो है वो हमारे दैट इज स्टेट में हिमाचल प्रदेश में आई और उसके बाद में हिमाचल में कोई भी प्रोजेक्ट लगता है तो उससे सेंटर से भी हमें कोई भी मिलता है, लोन मिलता है और मार्केट से भी हम पैसा जो है वो सरकार जो है वो उठाती है। तो वन एंड थ्री जो है वो यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट जो है वो आपकी यहाँ पे आएँगी। प्रिंटिंग करेंसी तो कभी हो ही नहीं सकता या स्टेट खुद थोड़ी ना प्रिंट करेगी, ये तो कॉमन सेंस आ जाएगी। तो टू ऑप्शन जहाँ पे भी दिख रहा है वहाँ से करेक्ट काट दो उसको, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, consider the following statements. The nation wide soil health card scheme aims at. Soil health card scheme जो है वो उस टाइम पे काफी ज्यादा फेमस थी, तो उसमें इन्होंने क्वेश्चन पूछा था कि भाई इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है। Expanding the cultivated area under irrigation, enable the banks to assess the quantum of loans to be granted to the farmers on the basis of soil quality, checking the overuse of the fertilizers. अब यहाँ पे इन्होंने करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है, checking the overuse of fertilizers in the farmlands. बताइए क्या आंसर होगा। इरिगेशन के अंडर सॉइल हेल्थ कार्ड क्या देख रहा है यहाँ पे? सॉइल की हेल्थ देख रहा है, तो जल्दी क्या देखेगा, हेल्थ कैसे पता लगेगी? Over use of the fertilizers तो नहीं हो रहे, ठीक है। यहाँ पे लोन की बात तो हुई नहीं है, यहाँ पे इरिगेशन की बात तो होती नहीं है, तो आपका थ्री ओनली जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। तो रिसेंटली जितनी भी स्कीम्स हैं, सी बोल रहे हैं सभी के सभी, सी में क्या आ रहा था भाई? Two and three, enable the bank to assess the quantum of loans to be granted to farmers on the basis of soil quality. Soil health card क्या होता है? सॉइल की हेल्थ के बारे में आपको बताया जाता है कैसी हेल्थ है वहाँ पे, लोन्स नहीं प्रोवाइड किए जाते उससे। चलिए, what is are the most likely advantage of implementing goods and services tax? Goods and services tax कब आया था? Goods and service tax एक जुलाई 2017 को 101 amendment act. So it will replace multiple taxes collected by the multiple authorities and will thus create a single market in India. It will drastically reduce the current account deficit of India and will enable it to increase the foreign exchange reserve. बिल्कुल ही गलत है। It will enormously increase the growth and size of the economy of India, will enable to overtake China in the near future. लगता है जीएसटी से ऐसा कुछ होगा? जीएसटी से फिर मल्टीपल टैक्सेस कलेक्टेड है, उसका हमें फायदा होगा, तो वन एंड ओनली यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। स्टेटमेंट से ही राइट हो जाता है ये, स्टेटमेंट से ही क्वेश्चन जो है वो सही आपका हो जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देंगे। Which five-year plan in India has recorded the largest gap in terms of the growth rate between the service sector and the industrial sector? यही तो क्वेश्चन था टफ उस टाइम पे। अगर आपने फाइव ईयर प्लान्स को बहुत अच्छे से देखा है तब जाके आप इसका आंसर जो है वो अच्छे से दे सकते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो नाइन्थ प्लान आना है, बस मैं इतना बता देता हूँ आपको। ठीक है, नाइन्थ प्लान जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। Ninth plan is the right answer बनेगा। ठीक है, चलिए, which type of which type of volcanic eruptions has caused Deccan trap formations in India? बताइए, which type of volcanic eruption जिससे आपके डेक्कन ट्रैप मतलब दक्कन का पठार के जो है वो बना है, शील्ड, फ्लड, कंपोजिट या फिर काल्डेरा? बताइए क्या आंसर होगा। और ये क्वेश्चन मैं कई बार करा चुका हूं कि वॉल्केनिक इरप्शन दो प्रकार के होते हैं, एक एक्सप्लोसिव होता है और एक आपके दैट इज फिजर इरप्शन होता है, जिसकी वजह से वो पानी की तरह फैल जाता है। तो आंसर होता है फ्लड के तौर पे, जिसमें पानी जाता है और वही सेट हो जाता है, पानी मतलब लावा, तो पानी की तरह जो है वो फैलता है आपका। ठीक है, सेशन को लाइक भी करना है और शेयर भी करना है आप सभी ने। अरे शील्ड वोल्केनो कैसे हो सकता है? चलिए, which one of the following is the meeting point of Alaknanda and Bhagirathi? अरे भाई भगवान, कितनी बार ये क्वेश्चन कराया। अलकनंदा और भागीरथी कहाँ मिलते हैं भाई? देवप्रयाग में मिलते हैं, सिंपल सी बात है, ज्यादा नहीं मैं इसमें खजन पानी करूंगा आपके लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है रिवर आइलैंड माजुली कहाँ पे है? कितनी बार क्वेश्चन करवाया ये रिवर, अभी पीछे ही ज्योग्राफी के सेशंस में आपको ये जब हमने किए थे कि माजुली कहाँ पे है, ये क्वेश्चन पूछा था मैंने। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ब्रह्मपुत्र में, असम में आपको जो है ये आइलैंड जो है वो देखने को मिलेगा। ज्योग्राफी तो आपको देख लो, जो मैंने ज्योग्राफी पढ़ाई है उस ज्योग्राफी से आपके ये क्वेश्चन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, यहां से आपको नोटिस करना है आप। ठीक है, अभी तक मैंने दो तीन क्वेश्चंस आपको कराए, वो सारे क्वेश्चंस आपको करवाए हुए हैं। अब यहाँ पे देखो कि Sutlej river rises from which of the following place, बताओ आपको करवाया कि नहीं करवाया। अब रक्षा तल आपका सिंपल आंसर यहाँ पे जो है वो बन जाता है। ठीक है, माजुली वाला क्वेश्चन भी करवाया था और लक्षा स्थल भी जो है वो आपका यहाँ पे क्वेश्चन करवाया हुआ है, तो ये आंसर आपका हो गया रक्षा स्थल। सिंपल क्वेश्चन आते हैं ज्योग्राफी से, बट अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तभी आपका क्वेश्चन होगा, अदरवाइज आपका क्वेश्चन नहीं होगा।
ठीक है, चलिए, which one of the following river is not tributary of Yamuna river, ये भी क्वेश्चन आपको करवाया हुआ है कि इनमें से कौन सी यमुना, यमुना को तो आप हिमाचल में भी पढ़ते हैं और यमुना को आप क्या करते हैं, that is all over India की ज्योग्राफी में भी जो है वो पढ़ते हैं। तो यहाँ पे टॉन्स और गिरी को तो आपने पढ़ा ही है, सिरसा रिवर आपको यहाँ पे आ जाएगी। सिर्फ इस पे और इसमें आपको टॉन और गिरी तो आप लोगों ने ऑलरेडी जो है वो हिमाचल जीके में पढ़ा होता है। पढ़, पढ़ने दे सबको, पढ़ने दे भाई, एक फ्लो बना हुआ है मेरा भी और बच्चों का भी, फ्लो नहीं तोड़ना हमने, ठीक है, ये ध्यान में रखना, फ्लो नहीं टूटने देना किसी बच्चे का, फ्लो बना हुआ है, ठीक है। तो क्लास के बीच में कहीं पे भी ऐसा बात नहीं बोलनी है कि किसी का चैट स्टार्ट हो जाए और मैं क्लास छोड़ के देखो फ्लो टूट गया ना, तो फ्लो को नहीं तोड़ना है आप लोगों ने, ठीक है स्पाइडर। हाँ, नॉलेजेबल बात करनी मेरे से करो, किसी को किसी कुछ नहीं बोलना। Which one of the following state has the high density population of India according to 2011 census? सबसे ज्यादा डेंसिटी किसमें है भाई? वेस्ट बंगाल, बिहार, केरला, पंजाब। 2011 का सेंसस पढ़ लेना, क्योंकि अभी 21 का तो भाई सरकार, भाई क्या बोल सकता हूं मैं, पहली बार ऐसा हुआ कि सेंसस ही नहीं आया हमारा, ठीक है। तो बिहार जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। उसके बाद, uh, that is national remote sensing centre कहाँ पे, अब ये डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड आपको क्वेश्चन जो है वो पूछे गए हैं। तो नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर जो है वो आपका हैदराबाद में आपका पड़ेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हैदराबाद में यहाँ से अगर आप पंजाब यूनिवर्सिटी से भी आप जीआईएस करते हैं तो वहां पे आपको रिमोट सेंसिंग का, uh, that is एक ट्रेनिंग जो है वो आपको हैदराबाद में जो करवाई जाती है, uh, तो यहाँ से आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए, which one of the following, uh, mineral is known as the brown diamond? Brown diamond किसको बोला जाता है भाई? आयरन, लिग्नाइट, मैंगनीज या मैका? ब्राउन डायमंड किसको बोला जाता है, जल्दी बताएंगे यहाँ पे आंसर, ठीक है। सो लिग्नाइट यहाँ पे आंसर जो है वो आपका बनेगा, जिसको ब्राउन डायमंड जो है वो बोला जाता है। Which one of the following state is has the highest proportion of population below poverty line? Below poverty line में सबसे ज्यादा कहां पे आपको देखने को मिलेगी? उड़ीसा, बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। इनमें से, इनमें से आपको बताना है कि जहां पे, आ, जो है हाईएस्ट प्रोपोर्शन ऑफ पॉपुलेशन जो है वो पॉवर्टी लाइन से नीचे है, तो आंसर आपका उड़ीसा जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। चलिए, amongst the scheduled language of India the smallest language group कौन सा है भाई? सबसे कम बोलने वाला कौन सा है इसमें? पंजाबी, तमिल, गुजराती, कश्मीरी। ये तो आंसर बताओ भाई, 66 का आंसर जल्दी फटाफट बताना है। <coughs> बताओ जल्दी।
Lignite core variety, very good Saurabh. जल्दी बताएंगे यहाँ पे, और सेशन को लाइक भी करो। 43 पे 43 अटके हुए हैं, आ रहे हो जा रहे हो आ रहे हो जा रहे हो। Among the scheduled language of India smallest language कौन? अरे यार यहाँ पे लिखो ना Kashmiri, Kashmiri is the right answer आएगा यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट, भोपाल गैस डिजास्टर, कैसा डिजास्टर होगा बताओ। अभी इसके ऊपर एक मूवी भी आई थी, दैट इज टीवी सीरीज भी आई थी, the railway man, I think railway man ही था, है ना, द रेलवे मैन ही था आई थिंक, हाँ, जिसमें वो, वो थ्री इडियट्स वाला एक्टर भी था, और जिसमें नंबी नारायण भी जो है बना था। तो आंसर होगा that is a man made disaster जो है वो यहाँ पे बनेगा, ठीक है। कौन सी गैस थी मुझे बताओ? 1984 में ये ट्रेजेडी हुई थी, भोपाल गैस डिजास्टर, तो कौन सी गैस थी जल्दी बताओ मुझे, कौन सी गैस थी मुझे बताओ। द रेलवे मैन ही है ना, if I am not wrong. सर्दियों का टाइम था, गैस लीक हुई, बड़ी अच्छे से बताया हुआ इस मूवी में। मिथाइल आइसोसाइनाइड, बिल्कुल सही, methyl isocyanide is the right answer. Who is known as the father of modern seismology? Modern seismology के फादर किसको बोला जाता है? Who is known as the father of modern seismology? Seismology क्या होता है? Study of earthquake. अभी रिसेंटली अर्थक्वेक आया ना आपका, क्यों आते हैं आपके जापान में इतने ज्यादा अर्थक्वेक? क्यों बोला जाता है जापान को country of natural disaster? Country of natural disaster क्यों बोला जाता है? क्योंकि जापान जो है वो आपका रिंग ऑफ फायर में आता है, एक तो रिंग ऑफ फायर में आता है, दूसरा सरकम पैसिफिक बेल्ट में आता है। इसमें आता है सरकम पैसिफिक बेल्ट में आपका आता है, इसलिए वहां पे मिलते हैं। तो आर डी ओल्डमैन जो है क्या आता है, राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा यहाँ पे। चलिए, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के हेड कौन होते हैं? बड़ा इजी क्वेश्चन है ये। एनडीएमए के हेड कौन होते हैं जल्दी बताएं। एनडीएमए के, एनडीएमए के चेयरमैन कौन होते हैं? That is prime minister of India. Bhopal gas disaster कब हुआ था? ये तो अभी बता दिया मैंने, 1984 में हुआ था। तो दो क्वेश्चन आपके देखो भोपाल गैस ट्रेजेडी पे आ चुके हैं, ठीक है। उसके बाद पूछ रहे हैं वाइल्ड फायर जो है वो उसको नॉर्थ अमेरिका में क्या बोलते हैं? नॉर्थ अमेरिका में वाइल्ड फायर्स को क्या बोला जाता है जल्दी बताएं, जल्दी बताएं। तो यहाँ पे आंसर जो है वो नन ऑफ दीज आएगा, क्योंकि बुश फायर्स तो ऑस्ट्रेलिया में बोला जाता है, ठीक है। एल नीनो है नहीं, फॉरेस्ट फायर है नहीं, तो नन ऑफ द दीज जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। नेक्स्ट है which of the following is the most, which is the most landslide prone area in India? सबसे ज्यादा लैंडस्लाइड जो है वो आपके क्या आएंगे?
जल्दी बताएं। Which of the following is the most landslide prone area? Which is the most landslide prone area in India? तो कौन सा आएगा आपका यहाँ पे? That is Himalaya north eastern hill state जो है वो आपकी सबसे ज्यादा आपको क्या देखने को मिलेगा, लैंडस्लाइड जो है वो देखने को मिलेंगी। स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी किस कौन हेड करता है भाई? अगर आपका एनडीएमए जो है वो देश का प्रधानमंत्री होता है तो वही उसी तरीके से state disaster management authority chief minister होंगे ना, तो यहाँ पे चीफ मिनिस्टर जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि साइक्लोन जो है वो नॉर्थ अटलांटिक ओशन में क्या बोला जाता है। कई बार आपको बता चुका हूं कि आपको नॉर्थ अटलांटिक ओशन में, अटलांटिक ओशन में आप सभी को पता है, अटलांटिक ओशन में आपको आते हैं उनको क्या बोलते हैं, हरिकेन्स बोलते हैं, है ना। उसके बाद साउथ चाइना सी में अगर आए तो मतलब चाइना में और जापान में क्या बोलते हैं, चाइना और जापान में इनको टाइफून्स बोलते हैं, है ना। ऑस्ट्रेलिया में इनको क्या बोलते हैं, विली विली बोलते हैं, है ना। उसी तरीके से इंडियन ओशन में इनको साइक्लोन्स बोलते हैं। तो आंसर यहाँ पे हरिकेन्स जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बन जाएगा। चलिए, the name of the largest active volcano in the world is, सबसे लार्जेस्ट एक्टिव वॉल्केनो कौन सा है भाई? और ये मैं करवा चुका हूं आपको क्वेश्चन। मोना लाओ हवाई में, Mount Fuji in Japan, Mount Kilimanjaro Tanzania, none of the these. तो लार्जेस्ट वॉल्केनो अगर देखना चाहे तो ये मोना लोआ जो है ये हवाई का, that is the main is the right answer. और हवाई जो है यहाँ पे आपने होनोलुलु भी सुना होगा, और दूसरा आपने हवाई जो है वो यूएसए के अंडर आता है। ये भी ध्यान में रखना, कभी सीधा क्वेश्चन आ जाता है कि यूएसए का कौन सा ऐसा रीजन है जो रिंग ऑफ फायर में आ जाता है या फिर सरकम पैसिफिक बेल्ट में आता है, तो ये वाला आंसर आएगा आपका। Intensity of earthquake is measure by, अब ये क्वेश्चन कई बार मैंने करवाया हुआ। इंटेंसिटी, जिस बच्चे ने मेरे से अर्थक्वेक पढ़ा होगा ना उसको पता होगा, अर्थक्वेक का मैंने सब इंस्पेक्टर में एक बार लेक्चर लिया था। तो आपका मैग्नीट्यूड जो होता है ना, मैग्नीट्यूड हम रिक्टर स्केल में देखते हैं, और जो आपकी इंटेंसिटी है वो मर्केली स्केल में देखते हैं। तो आंसर होगा यहाँ पे मॉडिफाइड मर्केली स्केल जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। मॉडिफाइड मर्केली स्केल जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following country has the largest transport system of the world? दुनिया में सबसे लार्जेस्ट ट्रांसपोर्ट सिस्टम कौन सी कंट्री का? इंडिया, यूएसए, यूके या फिर अफ्रीका का?
<coughs> या international disaster centre Hawaii, very good. Good morning Bhavna ji. Magnitude Richter scale, very good, बहुत बढ़िया यार। सेशन ठीक लग रहा है आप लोगों को, वैल्यूएबल लग रहा है? ये एक चीज़ बार बता दीजिए, आपको, आपको था कि ऐसा एक सेशन होना चाहिए, because we thought so that कि आप अगर तैयारी कर रहे हैं तो। बाकी आप लोग बता दीजिए जी नेक्स्ट सेशंस किस चीज़ पे लेकर आए जाएँ, वो वैसे सेशंस आपके लिए लाएँगे, ठीक है। तो आंसर जो है वो यहाँ पे इंडिया जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। लार्जेस्ट पूछा है यहाँ पे। If Arctic ice is replaced by dense forest, which of the following is likely to take place? अगर हम आर्कटिक से आइस को रिप्लेस कर देते हैं तो डेंस फॉरेस्ट उसकी जगह पे डेंस फॉरेस्ट रख देते हैं, तो इनमें से सबसे ज्यादा क्या होगा? Acceleration of global warming, declaration of, uh, deceleration, uh, declaration of, uh, global warming, it will have no effect on global warming, ये ग्लोबल <laughs> ग्लोबल वार्मिंग होगा, it may or may not affect global warming. जल्दी बताएँ क्या आंसर होगा। 78 का आंसर क्या होगा? जस्ट 12 क्वेश्चन हैं और रह गए। हिस्ट्री पे सर, कौन सी हिस्ट्री, काहे की हिस्ट्री? हाँ वो ऐसे अच्छा हिस्ट्री सब्जेक्ट पे जो लाएँगे तो acceleration to the global warming is the right answer जो है वो बनेगा। Which of the following is defined as a process of involving the local people in the protection management of forest? Which of the following is defined as the process? Which of the following is the defined a process involving the local people in the protection of management of forest? Environmental management, joint forest management, energy resource management या national <coughs> resource management? क्या आंसर होगा जल्दी? तो इसको बोलते हैं ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these describes the relationship between the global water resources and the human demand for it? Water conservation, water act, water crisis or water shortage. Which of these describes the relationship between the global water resources and human demand for it? Water crisis, water shortage, water act, water conservation. अब देखो ये थोड़ा सा आ रहा है ना क्वेश्चन ऐसे कि जहाँ पे हर बच्चा जो है वो अलग तरीके से सोच सकता है। तो आंसर जो है वो वाटर क्राइसिस जो है वो यहाँ पे राइट आएगा। रिलेशन बताना है, डिस्क्राइब द रिलेशनशिप। अभी क्या चल रहा है, रिसोर्सेज और ह्यूमन डिमांड के हिसाब से क्राइसिस ही चल रहे हैं ना। चलिए, in an island the biodiversity is, island में बायोडाइवर्सिटी कैसी होगी? लो, हाई, ना तो हाई ना लो या एक्सट्रीमली लो। एक आइलैंड जो होता है उसके आसपास वाटर बॉडी भी होती है और लैंड बॉडी भी होती है, तो वहाँ पे this is island is a ecotone.
Island is a ecotone area जिसके पास आपको दैट इज लैंड भी मिलेगा और सी भी मिलेगा, तो दोनों की जगह पे आपको इकोटोन एरिया मिलेगा। तो वहाँ पे इकोटोन वाले एरिया में बायोडाइवर्सिटी ज्यादा मिलती है, तो यहाँ पे आपको हाई ही जो है वो मिलेगा, ठीक है। ये अभी जल्दबाजी में आपको लग रहा होगा कि थर्ड ईयर थोड़ा आ, सर ने क्या बताया, बट अगर आप लेक्चर लगाते हैं तो प्रॉपर आपको इस क्वेश्चन बड़े आराम से जो है वो समझ आ जाते हैं। Which of the following organisms the one that is least likely to cause a disease? सबसे कम बीमारी किससे होगी? <clears throat> The one that least likely to cause a disease. कौन से इनमें से कौन से जो कि आपको सबसे कम जो है जिससे खतरा है कि भाई बीमारी मुझे कुछ हो सकती है। <coughs> On miscellaneous questions and the topics, Ankush Sharma कह रहे हैं, वेरी गुड अंकुश शर्मा, जरूर हम लेकर आएँगे। Parasitic worm is the right answer होगा, ठीक है। Next, which among these is an intergovernmental organization of eight countries? Which among these is an intergovernmental organization of eight countries? इनमें से कौन सी एट कंट्रीज का ग्रुप है ये, जल्दी बताएँगे। देखो सार्क की एक अपनी एट सार्क कंट्रीज अगर आप देखोगे तो उसमें आठ कंट्रीज आपको मिलती है, उनका अपना ही एक है South Asian Cooperation Environmental Programme. तो ये आपका राइट आंसर जो है वो यहाँ पे बनेगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए, who among these in Indian environmentalist and founder of the Centre for Science and Environment? जल्दी बताएँ, एनवायरनमेंट से आपको कई क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। Who among these is Indian environmentalist and founder of Centre for Science and Environment? तो आंसर होगा अनिल कुमार अग्रवाल जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा। Up to which of the following session of Congress the autobiography of Gandhi ji is written? निम्नलिखित में से कांग्रेस के किस अधिवेशन तक गांधी का आत्मकथा लिखी गई थी, जल्दी बताएँगे। मतलब गांधी जी ने जो अपनी द ऑटोग्राफ, जो गांधी जी की अपनी माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, ये उनकी ऑटोबायोग्राफी है। गांधी जी की अगर कोई बोले कि ऑटोबायोग्राफी क्या है तो वो है my experiment with truth. Actually उन्होंने हर चीज सच लिख दी हुई है इसमें अपनी जीवन से रिलेटेड, ठीक है। तो माई एक्सपेरिमेंट ट्रूथ जो है वो गांधी जी इनकी कहाँ मतलब जिंदगी के बारे में बताया, बट कहाँ तक की मतलब उन्होंने इंफॉर्मेशन जो है वो दी हुई है, वो दैट इज 1920 तक, अप टू दिस 1920 तक का इंफॉर्मेशन जो है वो उन्होंने उसमें बताया, उसके आगे की कहानी नहीं बताई है। नेक्स्ट है, who gave John Ruskin book unto the last to the Gandhi ji? John Ruskin की बुक जो अनटू द लास्ट थी वो गांधी जी को किसने दी थी? The author himself, J J Doak, Henry Pollock या कैलन बीच? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहीं से आपको दो तीन क्वेश्चन रिपीट भी हो सकते हैं। माई एक्सपेरिमेंट। अच्छा मुझे बताओ सुभाष चंद्र बोस की बायोग्राफी का क्या नाम है? सुभाष चंद्र बोस की बायोग्राफी का क्या नाम है, जल्दी बताएँ।
<coughs> यहाँ पे बिल्कुल सही है, that is Henry Pollock is the right answer है। सुभाष चंद्र बोस की बताना मेरे को। Article 36 to 51 of the following constitution contain DPSP. Identify the article which gave the scope of Gandhian principle. अब यहाँ पे आपको सिर्फ गांधीयन प्रिंसिपल का आर्टिकल उठाना है, जल्दी बताएँ। गांधीयन प्रिंसिपल का आर्टिकल उठाना है आपने, वो कौन कौन से आर्टिकल्स हैं जो कि गांधीयन प्रिंसिपल्स हैं, जल्दी बताएँ, जल्दी बताएँगे आंसर। <coughs> सो आर्टिकल 40, 47 और 48 जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। नेक्स्ट है, in the opinion of Gandhi ji which of the following method is the best for the conflict resolution. Gandhi ji की राय में संघर्ष समाधान के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि सर्वोत्तम है, जल्दी बताएँ। मतलब सप्रेशन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, संघर्ष का दमन और सहयोग और वार्ता का स्थगन एंड म्यूचुअल डायलॉग या डिप्लोमेसी, बताएँ। अब ये आगे गांधीयन थॉट के क्वेश्चंस आपके पास। हाँ, 40 पंचायत था, वेरी द इंडियन स्ट्रगल, बिल्कुल सौरभ बिल्कुल सही बोला। तो आंसर जो है वो म्यूचुअल डायलॉग जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। When was the civil disobedience called off finally by? Civil disobedience movement, ये क्वेश्चन करवा चुका हूँ मैं कि फाइनली कब जो है वो खत्म किया गया था गांधी जी के द्वारा। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है वो गांधी जी के द्वारा कब खत्म किया गया था, तो वो 1934 में फाइनली जो है वो खत्म किया गया था, क्योंकि ये दूसरी बार भी जो है वो स्टार्ट किया गया था। Popularly known as Miraben, a staunch disciple of Gandhiji, was sent to Delhi to apprise the Viceroy about the Congress Working Committee resolution on the Quit India Movement. What was her real name? तो मतलब जो मीराबेन थी, जो गांधी जी के साथ थी, उनका असली नाम जो है वो क्या था? उनका असली नाम क्या था? Miss Catherine, Miss Ramaya, Miss Durga या मिस स्लेड? अगर आपने गांधीयन थॉट को पढ़ा होगा तो आपको इनका नाम बड़ी बार आएगा, तो मिस स्लेड जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो आपका बनेगा। Which of the following who was the first recipient of the Gandhi Peace Prize? इस साल का गांधी पीस, पीस प्राइज भी आपने लिखना है और अगला भी आपको ध्यान में रखना चाहिए कि दैट इज पहला किसको मिला था। तो पहला जो है वो किसको मिला, दैट इज जूलियस न्येरेरे को जो है वो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा, जिनको पहला गांधी पीस प्राइज मिला था। और पिछला भी आपको ध्यान रखना है, वैसे नितिन सर ने आपको ये करवा दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is correct about Gandhi ji. Now Gandhi ji जो है इसके ऑप्शंस आप हिंदी में करना चाहते हो तो यहाँ पे दिया है। He believed in the maximum of the government is the best which governs the least. उनका मानना था कि वह सरकार सबसे अच्छी है जो सबसे कम शासन करती है। सभी स्तरों पर प्रत्यक्ष चुनाव होने चाहिए। उनका मानना था कि अंतर्राष्ट्रीय शांति एक काल्पनिक विचार है क्योंकि इसे कभी भी स्थापित नहीं किया जा सकता। उन्होंने भारतीय चिकित्सा पद्धति को यूएन को की सच्ची सूची में शामिल करने के लिए आवाज जो है वो उठाई थी। बताइए इनमें से कौन सी बात जो है वो गांधी जी के बारे में करेक्ट है कि वो ऐसा सोचते थे, चलिए बताएँ।
<coughs> तो आंसर पहला आपका यहाँ पे सही रहेगा, he believe in the maximum of the government is the best with the governs the least जो है वो यहाँ पे राइट आंसर जो है वो बनेगा, ठीक है। सो ये थे हमारे आज के 2019 के पेपर, 2019 का पेपर जिसमें हमने जीएस सेक्शन किया। जिन बच्चों को नहीं पता उनको मैं बता दूं कि पीवाईक्यू और जो, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हिमाचल जीके की है वो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। तो 2019 का एलाइड की PYQ of the Himachal GK जो 60 क्वेश्चंस हैं उनको प्रॉपर डिस्कशन के साथ डाला गया है। आप सिंपल आपने लिखना है पीवाईक्यू हिमाचल जीके अलाइड सर्विसेज लिखेंगे, आपको हमारी प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसको जाके आपने कर लेना। इन दी एंड हमारा HP Allied और एनटी का LIVE BATCH जो है वो स्टार्ट हो रहा है 10 जनवरी से। जो भी बच्चे इसको ज्वाइन करना चाहते हैं वो सामने चैट में या नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया है 78148462 पे कॉल कर सकते हैं। बड़े नॉमिनल प्राइस में आपको 9000 फॉर द 2 ईयर्स के लिए है, क्योंकि एनटी का भी बीच में करवाया जाएगा, बट पेपर तक आपका सिलेबस फटाफट जो कंप्लीट कराया जाएगा और इसमें मेंस का भी करवाया जाएगा। तैयारी जितनी जल्दी स्टार्ट करें उतना फायदा हमें होगा। और ये LIVE BATCH होगा जिसमें वन टू वन आप क्लास जैसे चलती जैसे मैं अभी ले रहा हूँ, तो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है, और बड़े अच्छे से आपकी क्लास जो है वो लगाई जाएगी। ऐप में आप डेमो लेक्चर्स भी लगा सकते हैं, कोर्स में जाइए वहां पे डेमो लेक्चर लगाइए। अगर कोई डाउट है, कोई इंफॉर्मेशन लेनी है तो आप मेरे से भी बात कर सकते हैं, ठीक है। केशव कटोच मेरा नाम है। तो आप, आप किसी भी रिलेटेड आपको कोई डाउट है तो आप डेमो लेक्चर लगाएं और उसके बाद कोर्स को ज्वाइन करें, बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से ऑल ओवर तो मुझे लगता है ऐसा बैच आपको मिलेगा नहीं। और अगर सिर्फ और सिर्फ आप हिमाचल जीके की तैयारी करना चाहते हैं तो उसका एक प्रॉपर कोर्स जो है वो हमारा बना हुआ है। हिमाचल जीके का कोर्स उठा लीजिए, वहां से 3000 का कोर्स है, बड़े नॉमिनल प्राइस में आपको पूरा एच ए एस, एलाइड और एनटी का पूरा हो जाएगा। उसके बाद आपको कहीं पे हिमाचल जीके उठाने की जरूरत ही नहीं है, वहीं से नोट्स भी वहीं पे, नोट्स भी वहीं होंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी आपको वहीं पे मिल जाएंगे और आपको 45 से 46 लेक्चर में आपको बहुत बढ़िया तरीके से जो है वो बनाएगी। आप उसका डेमो लेक्चर भी देख सकते हैं। हिमाचल जीके का एक कोर्स है, सेपरेट कोर्स है, वो आप ज्वाइन जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही करते हैं। सर जैसे आप ज्योग्राफी के सेशंस लाए थे वैसे ही मॉडर्न हिस्ट्री पे भी ला दीजिए। बिल्कुल बिल्कुल मैं लाऊंगा। NIMBUS CAREERS APP पे आप कर सकते हैं, ठीक है। NIMBUS CAREERS APP पे देखो हमारी जो ऐप है उसका नाम मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, NIMBUS CAREERS APP है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी वहीं पे मिल जाएंगे आपको, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे, पीवाईक्यूज भी आपको वहां पे मिल जाएंगे। वो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वाले सेक्शन में चले जाना। 7814846248 हमारा ऑफिशियल नंबर है, इस पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई डाउट है। NIMBUS CAREERS APP हमारी अपनी खुद की ऑफिशियल ऐप है, ठीक है। Don't go with the that, मैंने आपको बोला था, एक लाइन मैंने आपको समझाई थी कि there are some people though don't want that HP study should be grow, ठीक है, और वो NIMBUS CAREERS APP पे कमेंट करें। कुछ जेन्युइन भी है कि ऐप में कुछ इश्यूज आते हैं, ठीक है, टेक्निकल चीज़ है, कुछ ना कुछ इश्यूज आते हैं तो बच्चा लिखता है वहाँ पे, बट कुछ लोगों का जो हमारे साथ जुड़े ही नहीं है, कभी देखा ही नहीं है, कभी सुना ही नहीं है, वो भी कमेंट कर देता है। तो हमें उससे फर्क नहीं पड़ता, हमें फर्क पड़ता है जब हम लाइव सेशन में आते हैं तो बच्चा हमारे साथ कितना खुश है। अगर आप खुश हैं तो हम खुश हैं, ठीक है। तो NIMBUS CAREERS APP को जाइए और वहां पे सिंपल डाउनलोड करके आप वहां पे डेमो लेक्चर्स को लगाइए। डेमो लेक्चर्स के बाद आप देख लीजिए कैसा पढ़ाया जाता है, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही है, आ, कल फिर मिलेंगे हम इसी सेशन में। तो अभी तक के लिए, आ, इसको जितना शेयर कर सकते करिए, और टेलीग्राम पे आपको विद आंसर की जो है वो ये मिल जाएगा। तो thank you very much, all the best.